नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि चीन का विरोध हो रहा है, आखिर क्यों चीन का विरोध हो रहा है। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपने सुना होगा ना कि ये देश developing country है, यानी विकासशील देश है। जैसे भारत के बारे में आप सुनते हैं कि भारत एक विकासशील देश है, ऐसे ही चीन ने अपने आप को एक टैग दिलवाया है कि वो भी एक विकासशील देश है, इस करके इसका विरोध होने लग गया। तो हम ये जानेंगे कि विकासशील देश कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है कि कौन सा देश विकासशील देश है यानी developing country है, कौन सा जो देश है वो डेवलप्ड यानी विकसित देश है, ये कौन डिसाइड करता है और आखिरकार इसका विरोध क्यों हो रहा है चीन का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल फिलहाल में चीन ने क्या किया है, WTO के अंदर अपने आप को developing country का एक टैग दिलवा दिया कि भाई मैं एक developing country हूं, यानी मैं एक विकासशील देश हूं, जिसके चलते इसका विरोध होना स्टार्ट हो गया। अब जैसे मैंने कहा ना कि एक होता है ना कि developing country आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, या फिर कौन सी एजेंसी जो है वो आइडेंटिफाई करती है कि ये जो देश है वो आइडेंटी मतलब कि एक developing country है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ भारत, भारत के बारे में अगर कोई बात करे कि क्या ये developed country है या developing country है, तो कौन डिसाइड, कौन डिसाइड करेगा? एक्चुअल में आपको जानकर हैरानी होगी, ऐसा कोई भी नहीं है, ऐसा कोई भी नहीं है जो ये डिसाइड कर सके कि भारत एक डेवलपिंग या फिर भारत के कोई भी कंट्री जो है वो डेवलपिंग है या फिर वो डेवलप्ड है, ऐसा कोई भी एजेंसी नहीं है जो डिसाइड करते हैं। तो कौन डिसाइड करता है? कोई भी डिसाइड नहीं करता। खुद अपना देश जो एक देश होता है वो खुद ये डिसाइड करता है कि हाँ भाई मैं एक developing country हूं, मैं एक developed country हूं, मैं एक लीस्ट developing country हूं। ऐसे ही China ने अपने आप को developing country का टैग कहा है, WTO ने इसको टैग नहीं दे दिया है। जैसे मैं आपको बताता हूं, देखिए एक यूएन है, एक WTO है, ठीक है, एक WTO है और एक यूएन है। यूएन सिर्फ और सिर्फ ये डिसाइड करता है कि least developing, least developing country कौन सी है, ठीक है। WTO ने जो कंट्रीज हैं उनको चार वर्गों में डिवाइड कर रखा है कि होता है ना कि एक low income, lower middle income, upper middle income, high income, इन चार कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। बल्कि ये जो दोनों एजेंसी हैं, WTO होगी, यूएन होगी, ये कहीं पर भी ये डिसाइड नहीं करते हैं कि कौन सा देश जो है वो डेवलपिंग है, कौन सा डेवलप्ड है, कौन सा अपना क्या कहते हैं लीस्ट डेवलपिंग। हाँ खैर लीस्ट डेवलपिंग तो यूएन डिसाइड कर देता है। अब इसके फायदे क्या हैं, क्या नुकसान है और चीन का विरोध क्यों हो रहा है, इसके बारे में जानते हैं। अब यहां पर देखिए एक एग्जांपल मैं आपके सामने देता हूं। 2019 में ताजा ताजा एग्जांपल है, दक्षिण कोरिया ने अपने आप को कहा है कि भाई मैं जो हूं वो एक developed country हूं, अपने आप को developed country का इसने दर्जा दे दिया दक्षिण कोरिया ने। अब कोई, कोई देश अपने आप को जब डेवलपिंग कह रहा है और डेवलप्ड कह रहा है, उसके फायदे क्या नुकसान क्या है? Developing country कहने के फायदे ये होते हैं कि आप किसी भी देश में, मतलब कि फॉर एग्जांपल भारत किसी भी दूसरे देश में अगर व्यापार कर रहा है, तो जब दूसरे देश में व्यापार कर रहा है, इस भारत को developing country का टैग दिया हुआ है, मतलब इसने अपने आप लिया हुआ है, तो यहाँ पर दूसरे देश में व्यापार करते वक्त इनको यहाँ पर भारत को या चीन को या फिर कोई भी जो देश जब developing country में आते हैं उनको छूट प्रोवाइड की जाती है कि आप टैक्स ना दीजिए, आप कम टैक्स दे लीजिए, या फिर कोई भी अगर एग्रीमेंट होता है तो वहां पर एग्रीमेंट को लागू करने के लिए जो developing country है तो वहां उनको ज्यादा टाइम दिया जाता है। फॉर मैं आपको बताता हूं, एक WTO जो है ना, World Trade Organisation, ये एक तरीके की कोई ऑफिशियल बॉडी नहीं है। आप सोचो कि इसने जो तय कर दिया वही होगा, नहीं, ये एक तरीके का संगठन है, विश्व व्यापार संगठन ही तो है। यहाँ पर जब सारे देश आके इसके अकॉर्डिंग इसके यहाँ पर व्यापार करते हैं, इसकी शर्त मतलब यहाँ पर जो नियम है उसके अकॉर्डिंग व्यापार करते हैं यहाँ पर, ताकि सभी देशों का फायदा हो। देखिए अब यहाँ पर ये जो आपको पता है कि नाइनटीन, क्या जो वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था, वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद एक जी ए टी टी की एक, एक एग्रीमेंट हुआ था, जी ए टी टी टी। तो उसमें क्या हुआ, ये बात बोली गई थी कि हम ना ध्यान रखेंगे कि कोई देश जो है वो डेवलपिंग यानी जो गरीब देश है, जो वो किसी अमीर देश के साथ व्यापार करे तो ऐसा नहीं हो कि वो अपने सामने, जो अमीर देश के सामने अपनी शर्तें ना रख पाए और वो पिसता चला जाए। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए जी ए टी टी, जी ए टी टी का निर्माण किया गया था। 1995 तक इसने बहुत अच्छे से काम किया। फिर ये एक उनको लगा कि एक नई चीज़ की जरूरत है, तो तब डब्ल्यू टी ओ बन के आया था वहां पे। तो ये चीज थी। तो ये ध्यान रखते हैं कि हाँ कोई भी जो देश है वो गरीब देश है, वो किसी अमीर देश से अगर व्यापार कर रहा है तो पीस ना जाए, एक लेवल प्लेइंग उनको फील्ड प्रोवाइड करना कि आप दोनों कर लीजिए, क्योंकि वो गरीब देश है तो इसलिए उसको थोड़ी रियायत ज्यादा देनी चाहिए ताकि वो भी डेवलप हो पाए। तो ये हो गया। यहाँ पर आगे चलते हैं, अब थोड़ा बहुत जान लेते हैं कि जैसे मैंने कहा ना कि डब्ल्यू टी ओ के पास कोई भी ऐसी कोई डेफिनेशन है नहीं कि वो ये बता सके कौन सा विकसित है कौन सा विकासशील है। यहाँ पर इनके पास कोई डेफिनेशन नहीं है। हर कोई देश जो है वो स्वतंत्र है अपने आप को विकसित या विकासशील कहने के लिए। अब यहाँ पर जो देश हैं वो विकासशील, अगर जैसे चीन ने अपने आप को विकासशील कह दिया, अब जो बाकी जो देश हैं वो इसका विरोध कर सकते हैं कि भैया जो तुम विकासशील देशों को जो प्रावधान दिए गए हैं, जो मतलब उनको छूट दी जा रही है, तुम उनको नहीं ले सकते, हम इसका विरोध कर सकते हैं। और वो उसको चुनौती देते भी हैं, जैसे अभी दे रहे हैं ना चीन को। मैं बताऊंगा चीन को क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि तुम developing country नहीं हो, अब क्योंकि इसकी इनकम जो है वो ज्यादा हो गई है। आज बात करते हैं इसके बारे में। अच्छा, विश्व व्यापार में देखिए विकासशील राष्ट्र की कोई उचित परिभाषा है ही नहीं। जो इसमें जो है डब्ल्यू टी ओ में एक सौ चौंसठ जो देश हैं उसमें से दो तिहाई देश हैं अपने आप को विकासशील में वर्गीकृत करते हैं, मतलब कैटेगरी में डाल रखा है दो तिहाई देशों ने अपने आप को। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर जो अपने देश को developing country में डालता है, कहता है कि मैं developing country हूं, तो उसको स्पेशल एंड डिफरेंशिएटेड ट्रीटमेंट यानी एस एंड डी टी के तहत कुछ रियायतें दी जाती हैं या फिर कहीं बहुत ज्यादा लाभ प्रोवाइड किए जाते हैं। मतलब कोई भी देश जैसे बांग्लादेश अमेरिका में व्यापार करने जा रहा है तो कहते हैं कि आप एक भी आप एक भी रुपया मत दीजिए टैक्स के नाम पे, आप अपना बस सामान ला के भेज दीजिए अमेरिका में। फिलहाल बांग्लादेश के ऊपर भी ये एक बात है, विवाद छिड़ा हुआ है कि बांग्लादेश ने अपने आप को लीस्ट developing country की कैटेगरी में डाल रखा है, जबकि वो है नहीं। कर इस बारे में अभी चर्चा करने वाले हैं। अच्छा, यहाँ पर देख लीजिए जो developing country है वो कौन कौन सी है, India, China, Russia, Brazil, South Africa, South Korea. अब developed country में यूएस, European Union ये आती हैं अपने आप को। अभी हाल फिलहाल में ये ऑस्ट्रेलिया ने अभी अपने आप को डाला है और साउथ कोरिया ने अपने आप को अभी अभी ताजा फिलहाल जो आपके सामने एग्जाम्पल है, उदाहरण जो है वो साउथ कोरिया है। उन्होंने कहा कि भैया हमने तो अपना भला कर लिया। अब समझिए जो developed country में, अब भारत क्यों नहीं कर देता अपने आप को developed country में शामिल? भारत इसलिए नहीं कर सकता, अगर भारत ने अपने आप को developed country में शामिल कर दिया ना, विकास अपने आप को विकसित कह दिया, तो जो इसको छूट दी जा रही है भारत देश को वो सारी छोड़नी पड़ेंगी।
उन्हें उन चीजों को छोड़ना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल सब्सिडी दी जा रही है तो सब्सिडी छोड़नी पड़ेगी, कार्बन एमिशन को कम करना पड़ेगा उनको, मतलब जैसे अमेरिका ने कहा कि हम 2050 तक जीरो का कार्बन कर देंगे, तो ये सब चीजें भारत को भी करनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं हो सकता ना, क्योंकि भारत एक विकासशील देश है, भारत में जरूरत है, अगर वो चीजें करने पड़ जाएंगी तो बेरोजगारी बढ़ जाएगी बहुत ज्यादा, बहुत सारी कंपनीज बंद करनी पड़ जाएंगी, तो सब्सिडी देनी इसलिए जरूरी हो जाती है भारत में। इसलिए भारत अपने आप को विकसित कह नहीं सकता, क्योंकि अभी जरूरत है भारत को आगे बढ़ने की। लेकिन China में, China में भाई साहब बहुत ज्यादा उनकी इनकम जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। अभी इनकम बताऊंगा मैं आप लोगों को, थोड़ा सा धैर्य रखो कि China की इनकम कितनी है प्रति व्यक्ति और भारत की कितनी है और बांग्लादेश की कितनी है। अब देखिए लीस्ट developing country में बांग्लादेश ने अपने आप को डाल रखा है। अब बांग्लादेश ने जब अपने आप को इसमें डाल रखा है तो जो भी व्यापार अगर इन देशों के साथ होता है तो क्या होता है कि, अ, फ्री ऑफ को, मतलब, अ, यहाँ पर टैक्स नहीं लिया जाता इनसे कि आओ डालो। जैसे China ने अपनी बांग्लादेश को कहा आप चिंता मत करिए, आप जो भी माल हमारे देश में लाकर बेचना चाहो बेच दो, कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, जो मर्जी आप रुपया लेना चाहो बस बेचो और लेके जाओ। China ने क्या रखा है बांग्लादेश को, ठीक बांग्लादेश ही बाकी इन देशों में जाकर ऐसा व्यापार कर देते हैं। अब बांग्लादेश की जो है, अ, लीस्ट developing country में अपने आप को डाल रखा है, एक्चुअल में बांग्लादेश की प्रति व्यक्ति आय भारत की प्रति व्यक्ति आय से ज्यादा है। मैं सिंपल भाषा में बताऊं, प्रति व्यक्ति मतलब कि बांग्लादेश का जो एक व्यक्ति जितना रुपया कमा रहा है वो ज्यादा कमा रहा है एज कंपेयर टू भारत से, तब भी अपने आप को लीस्ट developing country में डाल रखा है। थोड़े बेनिफिट इसमें ज्यादा मिलते हैं, इसमें थोड़े कम मिलते हैं, बात यह है। लेकिन एस एंड डी टी के तहत दोनों को रियायतें दी जाती हैं कि आप अगर कार्बन एमिशन को कम नहीं कर सकते तो थोड़ा टाइम फालतू ले लो, आप एग्रीकल्चर के ऊपर अगर कोई सब्सिडी देना चाहो तो ज्यादा ले लो, जबकि यहां पर एग्रीकल्चर में अगर सब्सिडी देनी हो इन developed country को वो तो दे नहीं सकते, यहां पर रूल बड़े स्ट्रिक्ट हैं। लेकिन यहां पर, यहां पर लीनियंट है, अ, WTO की, आप कर लीजिए, आप थोड़ा मतलब अपने किसानों को आगे बढ़ाने के लिए वहां सब्सिडी प्रोवाइड कर दीजिए, तो ये चीजें हैं। अब समझो जरा, चीन ने, अ, विश्व बैंक ने यानी, अ, वर्ल्ड ट्रे-, World Bank ने, World Bank ने चार कैटेगरी जो डिवाइड कर रखी है ना, मैं बताता हूं आपको। चार कैटेगरी यहां पे लिखता हूं। एक है लो, लो इनकम, एक है लो इनकम, ठीक है, एक है lower middle, lower middle income, एक है लोअर मिडल इनकम, एक है अपर मिडल इनकम और एक है हाई इनकम। ये चार कैटेगरी हैं, ठीक है, इनको मैं यहां पे लिख देता हूं। चार कैटेगरी हैं यहां पर। इनकी जो तनख्वाह है, तनख्वाह क्या मतलब कि जो प्रति व्यक्ति आय वो समझो जरा। हाई इनकम यानी जो अमीर जो देश हैं उनको कहेंगे, जैसे इनकी जो अगर इनकम है बारह हजार छह सौ पिचानवे डॉलर प्रति व्यक्ति है तो क्या कहेंगे, वो हाई, अ, इनकम वाला देश है, यानी बहुत ही अमीर देश है। ये जो अमेरिका, ये जो कनाडा आपने देखे है ना, इन्होंने अपने आप को विकसित क्या रखा है कि भैया हम विकसित हैं, हमें आज के बाद तुम developed country कहो, हमें अमीर कहलाने का शौक है, तो ये अपने आप को उन्होंने टैग दे रखा है। अपर हाई, अ, अपर मिडिल इनकम में वो आते हैं जिनकी जो सैलरी है प्रति व्यक्ति आय चार हजार छियानवे से लेकर बारह हजार छह सौ पिचानवे है, तो ये अपर मिडिल इनकम में आ जाएंगे। सेम लोअर मिडिल इनकम में वो आते हैं जिनकी प्रति व्यक्ति आय एक हजार छियालीस से लेकर चार हजार पिचानवे में है, तो ये प्रति लोअर मिडिल इनकम में आ जाएंगे और इससे कम वाले लो मिडिल इनकम में आ जाएंगे। क्लियर। और एक चीज ध्यान रखना, ये हर साल चेंज होता है, ये हर साल चेंज होता है। ऐसा नहीं है कि आज आ, मतलब कि इस साल आपने देख लिया और अगले साल सेम मिलेगा, नहीं, इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस मिलेगा। जैसे पिछले साल ये बारह हजार छह सौ पचानवे, यानी ये तो दो हज़ार इक्कीस के आंकड़े हैं, दो दो मतलब दो हज़ार बाईस तक रहने वाले हैं ये, जुलाई जुलाई जून तीस जून तीस जून 2022 तक ये आंकड़े चलने वाले हैं। लेकिन जो क्या कह रहे हैं कि पिछले साल 2020 के अंदर ये वाली जो इनकम थी वो बारह हजार पाँच सौ पैंतीस थी, यानी ये चेंज होते रहते हैं, हर साल चेंज होते रहते हैं। तो ये एक अपना करंट से अपडेट रहना इस चीज को लेकर। क्लियर यहाँ पे। अब यहाँ पर ये जो तीन कैटेगरी में जो है वो World Bank डिवाइड करता है। अब World Bank ने डिवाइड कर दिया तो जो चीन है वो यहाँ पर अपर मिडल इनकम में आता है, अपर मिडल इनकम में आता है चीन। अब अपर मिडल में इनकम में आते आते भी ये अपने आप को डेवलपिंग बोल रहा है, बावजूद इसके ये भाई कहता है कि मैं तो अमेरिका से ज्यादा रुपया रखता हूं, और इसने अफ्रीका के अंदर लगभग मतलब एक सौ अड़तालीस बिलियन डॉलर का तो अभी इन्वेस्टमेंट कर रखी है। तो इतनी इतनी बावजूद इसके पास पैसा होने के बावजूद भी, इतनी ज्यादा इनकम हाई होने के बावजूद भी, तब भी अपने आप को डेवलपिंग क्यों बोल रहा है, और इसके चलते इसका विरोध होने लग गया है। अब सुनो, ये जो आपने सुना ना, ये लोअर मिडिल इनकम, ये जो मैंने लिख रखा है ना, निम्न निम्न मध्यम, उच्च मध्यम, उच्च आय वाले, ये जो चार कैटेगरी है ना, इन चार कैटेगरी को डिसाइड कैसे किया जाता है? देखो होता है ना, GDP आपने सुना होगा, gross domestic production, GNP gross national production, GNI gross national income. तो ये जो ग्रॉस नेशनल इनकम है इसके आधार पर जो है वो डिसाइड की जाती है, मतलब कि प्रति व्यक्ति आय। क्लियर। अब एक जुलाई से ये हर एक जुलाई को मतलब ये अपडेट की जाती है, हर एक जुलाई को अपडेट की जाती है। दो हज़ार इक्कीस को अपडेट की गई थी, अब दो हज़ार बाईस तक ये चलने वाली है। आगे आने वाले टाइम में दो हज़ार बाईस को फिर से एक जुलाई दो हज़ार बाईस को ये अपडेट की जाएगी, फिर तेईस तक चलेगी, यानी हर साल इसको अपडेट किया जाता है। अब चीन कौन किस में आता है? लोअर, यहाँ पर अपर अपर मिडल इनकम में आता है। चीन किस में आता है? अपर मिडल इनकम में आता है। अभी मैं आपको इसकी इनकम बता देता हूँ इसकी कितनी है। जो चीन की जो प्रति व्यक्ति आय है वो दस हजार चार सौ पैंतीस है, दस हजार चार सौ पैंतीस है, जबकि भारत की कितनी है? नौ हजार उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अट्ठाईस है। अब देखिए, बावजूद देखिए दोनों की इनकम में कितना फर्क है, लेकिन बावजूद इसके चीन अपने आप को developing country का दर्जा दिलवा के बैठा और वो फायदे उठा रहा है जो एक्चुअल में मिलने दूसरे देशों को चाहिए, और इस चीज को बिगाड़ कर बैठा है। अब इसके चलते क्या हो गया, देखिए विकासशील जैसे ही इसको दर्जा मिला है, मतलब इसमें झंझट स्टार्ट हो गया, विवाद ऑब्वियसली बनना ही था कि भाई तुम्हारी इनकम तो ऑब्वियसली इतनी ज्यादा है, तब तुम कैसे फायदे ले सकते हो। तो WTO के जो ये विकासशील देशों के लिए जो लाभ है, जो रिजर्वेशन दे रखी है, वो ये फायदा उठा रहा है जो एक्चुअल में होना नहीं चाहिए। और European Union ने दो हज़ार इक्कीस में एक मीटिंग में कहा था कि चीन को उनकी जो नीतियों की समीक्षा करते हुए कहा था कि देखिए चीन या तो अपने जो लाभ मिल रहे हैं जो एस एन डी टी के तहत है उसको छोड़ दें, या फिर जो कैटेगरी है उसको छोड़ दे हुए developing country में आते हुए, भले तुम डेवलपिंग कह लो अपने आप को लेकिन वो लाभ है वो छोड़ दो, या फिर तुम लाभ मतलब कि अपने आप को उस कैटेगरी से बाहर निकाल लो, डेवलपिंग से डेवलप्ड कह लो अपने आप को। क्लियर। ऑस्ट्रेलिया, चीन, अमेरिका ने भी ये बात बोली है। अब अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया ने भी ये सिफारिश की कि भैया एस एन डी टी की आ, मतलब इस चीज को वो छोड़े, यानी सभी के सभी इसकी विरोध कर रहे हैं, क्योंकि इसकी सैलरी देख रहे हो आप, मतलब कि प्रति व्यक्ति आय कितनी है दस हजार चार सौ पैंतीस, वहीं भारत की देखो आप उन्नीस सौ अट्ठाईस है। और आप सोचिए ये भारत की है और जो बांग्लादेश है वो अपने आप को लीस्ट developing country में डाल के बैठा है, उसकी कितनी है उन्नीस सौ अड़सठ, भारत से ज्यादा है। अब इससे क्या हो रहा है कि जो देश है वो, मैं बांग्लादेश में अपने आप को जैसे उसने लीस्ट developing country में डाल रखा है तो उसको अपना एक टैग मिला हुआ है, तो उसको बहुत ज्यादा रियायतें दी जा रही हैं किसी भी देश के साथ व्यापार करने में, उसको इतनी ज्यादा छूट दी जा रही है, टैक्स फ्री वो व्यापार कर रहा है, जिसके चलते उसके कपड़े बहुत ज्यादा सही बिक रहे हैं। आप जो पहन रहे हो ना, जितने भी आप देख रहे हो इतना कपड़े या जूते, वो सारे बांग्लादेश में बन के आ रहे हैं। फिलीपींस हो गया, वियतनाम हो गया, इन देश जो ये जो देश हैं वो अपने आप को लीस्ट developing country कहला के रखते हैं। फायदे इनको बहुत मिलते हैं, नुकसान बस ये है कि इनको गरीब कहा जाएगा, बस एक गरीब कहने का टैग मिल जाएगा, लेकिन फायदे बहुत ले जा रहे हैं। इस करके भाई यहाँ पर जो बहुत सारे जो जो देशों की जो कंपनी है यहाँ पर आके अपने जो इंडस्ट्री स्थापित करती हैं और यहाँ पर यहाँ से सामान बेचना स्टार्ट करती हैं, क्योंकि इसको तो लीस्ट developing country का दर्जा मिला हुआ है या इसने अपने आप को ले रखा है। अच्छा, अब चीन ने जैसे अपने क्या इसके ऊपर तो भाई आ, काफी सारे देशों ने सवाल खड़े कर दिए हैं। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि आप अपनी एक परिभाषा तय करिए, मतलब World Bank को कहा कि आप एक परिभाषा तय करिए कि भैया किसको आप developing country में डालेंगे। क्लियर। अब यहाँ पर जैसे वो बांग्लादेश वाली मैंने बात बोली है, उन्नीस सौ अड़सठ जो है वो बांग्लादेश की है और उन्नीस सौ अट्ठाईस जो है वो भारत की है। भारत की इतनी होने के बावजूद भी ये developing country में और ये लीस्ट developing country में डला हुआ है, जबकि ये फायदे ज्यादा ले रहा है हमारे से। आगे चलते हैं। अब विकासशील देशों की स्थिति के मतलब क्या क्या फायदे होते हैं, जैसे मैंने कहा ना, जो देश अपने आप को विकासशील कहलाएगा, डेवलपिंग कहलाएगा, उसको एस एन डी टी यानी स्पेशल एंड डिफरेंशिएटेड ट्रीटमेंट के तहत कुछ प्रावधान दिए जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल, अगर एग्रीकल्चर से रिलेटेड, कोई कृषि से रिलेटेड किसी भी देश को अगर सब्सिडी देनी हो अपने किसानों को, तो वो दे सकता है, ज्यादा दे सकता है एज कंपेयर टू जो developed country दे रही है, जो विकसित देश है वो दे रहे हैं, या फिर वहां देनी ही नहीं दी जाती। क्लियर यहाँ पे। या फिर अगर कार्बन एमिशन को कम करना है, या मतलब कार्बन को कम करना है, तो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको ज्यादा टाइम दिया जाता है कि आप ज्यादा टाइम ले लीजिए, यहाँ पर इनको टाइम ज्यादा मिल गया, इनको छूट ज्यादा मिल गई, या फिर व्यापार करने के लिए यहाँ पर टैक्स इनको कम देना पड़ता है या फिर टैक्स देना ही नहीं पड़ता। तो ये चीजें हो जाती हैं एस एन डी टी के तहत। और ये सारा फायदा कौन उठा रहा है? चीन उठा रहा है। क्लियर। अब क्या हो रहा है ऐसे समय में जब विकसित राष्ट्र विश्व व्यापार संगठन, मतलब कि अब एक चीज हो रही है कि जो चीन ये हरकतें कर रहा है ना, कि चीन ने कहा कि मैं WTO में अपने आप को विश्व विकासशील देश का टैग दे दिया, तो इसके चलते जो भी देश है ना developed country वाले, जैसे मैंने आपको दिखाया, तो वो देश बोल रहे हैं कि हम ना इसमें एसएनडीटी में कुछ चेंजेस कर देते हैं, भाई हम इसको, इसमें जो प्रावधान जो है उसको कम कर देते हैं, मतलब इतना नहीं देते हैं, ज़्यादा छूट नहीं देते हैं। अब इसके चलते भारत ने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं कर सकते भाई, भाई हम तो आते हैं ना लोअर लोअर मिडिल इनकम में, तो हमारे जो है वो वो क्यों छीन रहे हो भाई, हमारे जो जो छूट हमें दी जा रही है वो हमसे क्यों छीनी जा रही है। तो भारत ने कहा कि हम इसके लिए बात करने के लिए तैयार हैं और ये मुद्दा हमेशा खुला रहेगा कि आप किसको विकासशील मानेंगे, और कहा है कि हम इसको मतलब इसको बचाए रखेंगे एसएनडीटी को, इसके अंदर कोई भी प्रावधान चेंज मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं लाने देंगे जो इसको कमजोर करे। अब इतना ज़्यादा कुछ हो रहा है चीन के लिए, चीन का क्या, चीन ने क्या कहा, चीन ने कहा है कि ठीक है भाई हम कम कर लेंगे। चीन ने कहा है कि हम अगर विकास, चीन जो है दुनिया की सबसे बड़ी विकासशील अर्थव्यवस्था है, तो इसने कहा है कि ठीक है हम आने वाले टाइम में इसके ऊपर विचार करते हैं और जो हम फिशिंग के ऊपर जो सब्सिडी दे रहे हैं उसमें कटौती कर लेंगे, या फिर जहाँ जहाँ हमें जो developing country होने के जो फायदे मिल रहे हैं हम उसे कम करने की कोशिश करेंगे। तो ये चीन ने ये बात बोल दी है। आगे की राह क्या है, देखिए आगे की राह ये है कि WTO को, World Bank को या यूएन को एक परिभाषा सेट करनी चाहिए कि आप किसको developing country कहेंगे, किसको आप developed country कहेंगे, जिसके चलते भाई साहब ये एसएनडीटी के जो फायदे ना वो देश ना उठा पाए जो ऑलरेडी जिसकी इनकम बहुत ज्यादा है। क्लियर यहाँ पे। और यहाँ पर एसएनडीटी के लाभों को फायदा उठाने के लिए मतलब एक स्ट्रक्चर बनाना होगा कि कौन सा देश जो है वो डेवलपिंग ये एसएनडीटी के फायदे उठा सके, और कोई क्राइटेरिया फिक्स करना होगा कि उस क्राइटेरिया पे पहुंचने के बाद आप developing country नहीं कहलाएंगे। तो ये चीजें करनी होगी। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज की ये वीडियो समझ में आई होगी कि क्यों इसका विरोध हो रहा है, developing country के होने के फायदे क्या है, नुकसान क्या है, और कौन सा देश अपने आप को developing country कह सकता है और कौन सा नहीं कह सकता। खैर सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहाँ पर इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भाई चैनल को और वीडियो को दोनों को आप शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.